दोस्तों, आपको तो पता होगा कि कॉलेज में दो तरीके से क्लास होता है, पहला रेगुलर तरीके से और दूसरा प्राइवेट तरीके से। तो दोस्तों, इसी बात को लेकर हमारे पास कई सारे ऐसे कमेंट आए थे आपके कि भाई रेगुलर में तो रोज़ कॉलेज हम जा सकते हैं, लेकिन क्या हो अगर हम प्राइवेट में भी कॉलेज जाएं तो। तो दोस्तों, जब मैंने ये क्वेश्चन सुना तो मेरे दिमाग में ये सवाल आया कि आपको रेगुलर अगर क्लास करना था तो आपने प्राइवेट एडमिशन क्यों लिया। लेकिन फिर मेरे दिमाग में आया कि हमारे कई ऐसे भाई हैं जो पार्ट टाइम में जॉब करते हैं या वर्क करते हैं, तो मान लो अगर किसी दिन उनके पास छुट्टी है, टाइम है, तो क्या वे कॉलेज जा सकते हैं प्राइवेट होने के बावजूद भी। तो इसी पे आज की ये वीडियो आधारित है, इसी क्वेश्चन का आंसर आपको इस video में मिलेगा। तो दोस्तों, इसका आंसर यह है कि अगर आप पार्ट टाइम जॉब करते हैं या कोई काम करते हैं या फिर आप प्राइवेट हैं तो भी आप कॉलेज जा सकते हैं प्राइवेट में भी, लेकिन शर्त यह है कि आपके कॉलेज वालों को कोई आपत्ति न हो तब, क्योंकि आप तो कानूनी तौर पर ऐसा नहीं कर सकते, क्योंकि आप लोगों ने फॉर्म तो प्राइवेट में फिल किया होगा और काम आप रेगुलर वाले कर रहे हैं। तो अगर आप प्राइवेट हैं और आप कॉलेज भी जाना चाहते हैं तो कृपया अपने प्रिंसिपल से राय लेकर आप कॉलेज जा सकते हैं। यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो आप पर कार्रवाई भी हो सकती है। तो दोस्तों, यही आज की ये वीडियो थी। अगर पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, आपका कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट करिए और इस वीडियो को शेयर भी आप कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट video में।